हे गाईस नमस्ते जिस पे हम ज़्यादा उमीद रखते हैं वो ही हमारा दिल तोड़के जाता है क्योंकि यहाँ पे केटिजन पे हमने ज़्यादा उमीद रखी थी तो यहाँ पे इनका एड्रप एलोकेशन चेकर लाइव हो चुका है आप अपने जाके टोकन चेकर करोगे त और भी आपको एड्रप केटिजन के तरूं मिलने वाला है वो आपको थोड़ी जानकारी दूँगा फोर्टिंग प्राइस जो है वो कितने तक खाई जा सकती है क्योंकि जो अलोकेशन मिली है सबको वो बहुत ही कम मिली है क्योंकि हम सबका एक्सपेक्टेशन बहुत हाई बट यहां पे जो allocation मिली है वो बहुत ही कम मिली है complete detail इस वीडियो के अंदर share करूँगा इसलिए वीडियो को end तक जरूर देखना और आपका भी opinion comment box में comment कर सकते हूँ hey guys finally यहां पे catizen ने हम सब का दिल तोड़ दिया है क्योंकि हम सब बहुत ही उमीद लगा के बैटे थे कि catizen से हमको लाकों में profit हो जबता है करके बट यहां पे जो allocation अभी आप check out करोगे जाके तब आपका दिल तूटने वाला है यहां पे बहुत सारे यूजर को एक दो टोकन तक दिये गए भाई किसलिए एक दो दे रहे हो वो भी रख लो ना और यहां पे mainly बात कर रहे तो कुछ यूजर को 14,000, 15,000, 20,000 तक भी टोकन मिलें वो आपको आगे दिखाने वाला हूँ एड्रोप allocation कैसे check out करना है वो भी आपको अभी बताने जा रहा हूँ बट इन सबसे पहले कुछ update से वो आपको बता देता हूँ जैसे कि यहां पे catizen वालो ने अपने twitter पे share किया है कि जो initially TGA के time पे जो total supply रहेगी उसमें से circulation supply रहने वाली है 30.5% तो आप समझ लो 1 billion के token रहेंगे उसमें से 305 million के token initially market के अंदर रहेंगे और add drop कितना यहां पे दे रहेंगे टोटल 15% का ही add drop के लिए रखा है और 9% का इन्होंने Binance के launch pool के लिए रखा है ठीक है बट जो बाकी का 18% है वो कहां पे होने वाला है क्योंकि आपको यहां पे समझ आ जाएगा यहां पे इन्होंने clearly mention किया कि add drop के लिए 34% के token रखे हैं और जो Binance का launch वो ले उसके लिए 9% रखें तो यह हो गया total आपका 43% ठीक है बट यहां पे 34% में से हमको अभी इनिशल जो add drop दे रहे हैं वो यहां पे कितना दे रहे हैं आप देख लो सिर्फ add drop 15% का दे रहे हैं तो जो 18% बचा हुआ है तो वो शायद यह season second के अंदर देने वाले या फिर आपके वेस्टिंग के अंदर चले गएं दुनों में से एक हो सकता है ठीक है second thing जब allocation इतनी कम मिल रही है तो सब यूजर पूछ रहे हैं कि क्या price क्या 10$ 20$ होने वाली है नहीं यहां पर देखो प्री मार्केट के अंदर यह price चल रही है max to max जाएगी 1-5$ उससे नहीं जाएगी तो profit जो हम मन में लगा के बैटे थे कि हमको 10,000, 5,000, 1000$, 500$ को होगा वो सब नहीं होने वाला है बट सम यूजर ने उनको अच्छा खासा allocation मिला है सम यूजर को जिनकी मेहनत जादा रहेगी या फिर उननने fees वगरा जादा दी रहेगी उसको जादा allocation भी मिल हैं ठीक है तो एक दो token किसको मिले रहेंगे जो silver और golden level रहेंगे initially अभी start किया रहेगा 10-20 दिन के अंदर उनको वो मिले हैं शायद जो starting से थे उनको 300-200-500 token मिले हैं अभी चलते हैं यहाँ पर पूरी detail share करने के लिए कैसे withdrawal करना है withdrawal करने के बाद यहाँ पर आपको stake पे लग करने के लिए मिलती है कि आपको कितने token मिले हैं ठीक है अभी यह allocation check out करने के बाद आपको यहाँ पर दो option मिलते हैं एक तो आता है stake to earn और एक और एक्षेंज में deposit कर सकते हूं एक्षेंज के अंदर deposit कब कर पाओगे यह वीडियो आपको provide करूंगा उसके बाद शाम को या फ कि आप हमारे अंदर stake करो आपको इतना API provide करेंगे और आपको reward मिलेगा staking का बट यह गलती मत करने जाना ऐसा क्यूं बता रहा हूं देखो समझो यह BGP pool ठीक है और यह upper side पे एक और GT pool करके ठीक है GT means gate.io यह ठीक है इसके उपर आप click करोगे okay पे click करोगे यहाँ पे अभी आप चाहे तो stake लगा सकते हो but API जादा मिलेगा but यहाँ पे आप अभी withdrawal करने जाओगे क्यूंकि listing जो है इनकी वह है 20 September को ठीक है तो यहाँ पे आप जब staking पे लगा दोगे तो यहाँ से आप withdrawal 24 ठीक है 24 September से पहले नहीं कर पाऊगे but listing कप है listing है 20 September को तो price तो डंप रहेगी नीचे आए जाएगी आप सबको पता ही रहेगा क्यूंकि जातर यूजर को अच्छा कासा एटरफ नहीं मिला क्यूंकि बहुत सारी fees वगरा spend किये वह टॉन कोईन में वह फिश कोईन वगरा बाई वगरा करने के लिए तो उस रिसाप से allocation कम मिली है बहुत तो उस रिसाप स आप हमको profit जादा नहीं हुआ और भी वैसे ही मिल रहे हैं पांच-दस डॉलर उसमें से भी बात में एक-दो डॉलर ना मिले सिंपल इसलिए बोला कि आपको स्टेक नहीं लगाना है ठीक है आपको क्या करना है सिंपल सा स्टेक कुछ नहीं करना है वीडियो देखने के अब एक डर लगने लग गया कि जो एमस्टर कॉमबेट है उसमें भी हमको ऐसी लोकेशन ना मिल जाए भाई कि उसमें भी बहुत सारे यूजर है तो बस वह नहीं होना चाहिए बाकि आपका ओपिनिन आप कॉमेंट में कॉमेंट कर सकते हो कि आपको कितने टोकन वगरा मिल हैं और यहां पर मैंने अभी टेलिग्राम के अंदर डिसकेशन ग्रूप भी आउन कर दिया तो आप अपनी राई भी रख सकते हो कुछ भी डौट से तो पूछ सकते हो तो दूसरे यूजर भी आपको आंसर प्रोवाइड कर देंगे अगर मैं अवेलेबल नहीं रहूंगा तो ठीक है तो हमारे टेलिग्राम चैनल के साथ आप आके जूट सकते हो और बस यही थी अपडेट जो आपके साथ शेर करनी थी मुझे तो बहुत बुरा लग रहा है फिर भी मतलब थोड़ा क्लैरिफिकेशन करना था क्योंकि बहुत इसर पूछ रहे थे कि हम स्टेक कर द झाल